प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी के अध्यक्षिता में मंत्री मंडल की आर्थिक मामलों की समिती यानि CCEA ने चीनी के लिए भंदार सीमा 6 महीने तक बढ़ाने के लिए खाद्य मंत्राले के प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है ऐसा इसलिए किया जा रहा है ताकि चीनी की कीमतों को कुछ हद तक कम किया जा सके अगर बाजार की कीमतों पर नजर डाले तो बाजारों में चीनी 42 से 44 रुपे किलो बिक रही है लेकिन आगे भी इसके रेट बढ़ने की आशंका जटाई जा रही है फिलाल पस्चिम बंगाल के अलावा देश के अन्य भागों में चीनी व्यपारियों के लिए भंडार सीमा 500 टन और कारुबार सीमा 30 दिन है पस्चिम बंगाल में भंडार सीमा 1000 टन है इससे चीनी के बढ़ते हुए दाम कुछ कम हो सकते हैं अगर ऐसा होता है तो इससे जनता को काफी राहत मिलेगी